हेलो दोस्तों मेरे आट इंग कार्फ चैनल पर आपका बहुत बहुत स्भागत है और मैं आज आपको कुछ बेसिक चीजों के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्हें अगर आप डेली प्रैक्टेस करते हैं तो आपकी ड्राइंग काफी ज्यादा स्ट्रॉंग हो सकती है काफी ज्यादा अट्रेक्टिव हो सकती है तो आई मैं आज आपको बताता हूं कि वह कौन-कौन से बेसिक चीज जिने यूज करके आपनी ड्राइंग को काफी लाइग कर सके हैं दोस्तों इसमें कुछ बेशिक सी एक्सेसाइज है सबसे पहला है सर्कृ कि इस तरह के से कलाप कि यह और प्राक्टिस करके अपनी ड्राइंग को बहूत ज्यादा स्ट्रान कर सकते हैं जिसमें एक सर्कल है इस तरह के सर्कल अगर आप प्राक्टिस करेंगे डेली तो आपकी ड्रॉइंग काफी ज़्यादा मजबूत हो सकती है आप इस वो कुछ देट तक रोल भी कर सकते हैं आपको यह ध्यान रखना है कि आपको उसी एरिया पर रोलिंग करनी है जहां पर आपने पहले एक लाइंग खीची हुई है जब हम ट्रॉइंग करते हैं तो कई बार हमें सर्कल शेप की ज़रूत होती है तो अगर आप यह सर्कल प्रैक्टिस करते हैं तो जब भी आपको किसी भी ड्रॉइंग में सर्कल शेप की ज़रूत पड़ती है तो आप आसानी से एक सर्कल ड्रॉव कर पाएंगे ओकी दोस्तों उसके बाद नेक्स्ट है ओवल ओवल एक तरह का अंडाकार का शेप है और इसे भी आपको हर तरह से हर एंगल से छोटे बड़े साइज में ड्रॉव करना है कुछ इस तरह अलग-अलग एंगल में भी ड्रॉव करना है इसे और अलग-अलग साइज में भी ड्रॉव करना है और कोशिश करना है कि हर एक्सराइज को आप कम से कम पांच मिनट तक कंटिन्यू करें डेली और वन मंथ में ही आप देखेंगे कि आपके जो सारे शेप्स हैं यह जो शेप्स आप प्रैक्टिस कर रहे हैं यह काफी स्ट्रॉंग हो जाएंगे और इन शेप्स की मदद से आप कोई भी फिगर आसानी से ड्रॉव कर सकते हैं एक वाइट पीछ पे आपको तब तक यह प्रैक्टिस करनी है जब तक आपको यह विजिबल होता रहे कि आप जो बना रहे हैं या जो आप शेप्स ड्रॉव कर रहे हैं वो आपको दिख रहा है या नहीं अगर पेच पुरा काला हो गया है तो उस पे आपको ड्रॉव करने की ज़रॉद नहीं है क्योंकि उसमें आपको अपकी लाइंज नहीं पता लेगेंगे ओके दूसों नेक्स्ट है लाइंज इसमें हमें स्ट्रीट और वर्टिकल लाइंज खेचनी है जो की ड्रॉइंग के लिए बहुत जादा जरूरी होती है और लाइंज की जुरत ड्रॉइंग में होती ही होती है तो इसमें हमें स्ट्रीट और वर्टिकल लाइंज खेचनी ह कुछ इस तरह से कुछ इस तरह से करने इस exercise को दोनों तरफ से ही करना है हमें ओके यह हो गई हमारी तीसरी exercise जिसमें हमें straight और vertical lines देनी है चौती exercise जो है हमारी वो है zigzag lines इसमें हमें light and dark lines दोनों के combination में देनी है कुछ इस तरह से डाक लाइट डाक लाइट डाक लाइट डाक लाइट यह exercise किसी भी फिगर को हैंड फ्री ड्रॉ करने के लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप डेली बैस पर इस exercise को करते हैं तो आपके ड्राइंग का जो तरीका है वो काफी हद तक हैंड फ्री हो जाएगा अगर को दोस्तों तो यह थी कुछ एकर साइस जो आपकी ड्राइंग को स्ट्रॉग करने के लिए काफी इंपॉर्टन है नेक्स वीडियो में मैं आपको बटाऊंगा की ड्रॉएंग और स्केचिंग में क्या डिफ्रेंस होते लाइंग और sketching कि नहीं कहते हैं या किस तरीके से दोनों में difference होता है drawing किस तरह से एक अलग चीज है और sketching एक तरह से कैसे एक अलग चीज है इसके बारे में मैं next video बनाऊगा Thank you